दोस्तो क्या आपका BPF बढ़ा हुआ रहता है आपकी निसुन में ब्लॉक्रेस होने की चांसेश बहुत जादा बढ़ गए हैं आपको हाट अटेक आने का रिस्क बहुत जादा रहता हैं आपके खराब को लेस्टरॉल बहुत बढ़े हुए हैं आपको डाइबिटेस की इन सारी बिमारिये को चीख कर सकते हैं तो नमस्कार दोस्तों स्वागत करते हूं आपका Health and Pharma Knowledge के एक और Health Concern वीडियो में तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू बिना किसी देरी के तो सबसे पहले जो Health Benefits से गार्लिक को लेनी का वो यह है कि हमारे हर्ट को सुरक्षत रखने में मदद करता है दोस्ता अगर आपका कोलेस्टरॉल बढ़ा हुआ है और अगर आपका बैर कोलेस्टरॉल बढ़ा हुआ है तो हर्ट अटेक आने का जुटस्क होता है बहुत है उसको कम करने में मदद करता है और जो अच्छा कोलेस्टरॉल है जिसको हम कहते हैं HDL इसको बढ़ाने में मदद करता है जिससे हमें दिल की समस्याइं कम होती है और हर्ट अटेक करने का खतरा भी कम हो जाता है अगला जो Health Benefit है गार्लिक को लेने का वो यह है कि यह हमारे सरीर के अंदर बढ़े हुए सुगर की लेवल को कम करने में मदद करता है जिससे हमारा diabetes करने कि कम छाता है जो और हमें डायवेटीज होने का खत्रा कम रहता है दोस्तो गार्लिक के अंदर न्यूट्रिंस बहुत अच्छी मातरा में पाये जाते हैं इस प्रिसली मैंगनेज और विटामिन बीसिक्स यह हमारी बून हेल्ख के लिए बहुत ही इंपोर्टन होते हैं गार्लिक का सेविन करने से हमारी बून मिलल डेंसटी मेंचेन रहती है और हमें ऐस्टीो पोरसेस यह ज़्यों हमें पोर्स होने का जो खत्रा होता है वो नहीं होता है दोस्तो बून मिलल डेंसटी पर मैंने एक सेब्ड बीठीड वीडियो बनाया है तो इसलिए बार बार जो सब्देश काम होने की समास्या होती है वो garlic लेने से नहीं होती है और हमारे immunity वो मस्भूत रहती है कुछ studies में ऐसा देखा गया है कि garlic हमारे सरीर में cancer होने का risk होता है को कम करनी में मदद करता है इस तेशली ऐसे cancer जो हमारे पेट की आतों को प्रोस्टिट ग्लैंड को एफेक्ट करते हैं इसके अंदर sulfur नामा compound पाया जाता है जो हमारे सरीर के अंदर cancer cell को develop नहीं होने देता है garlic के अंदर anti-informative properties पाई जाती है जो हमारे सरीर में कहीं सूजन हो तो उसे कम करने में मदद करता है chronic information का मतलब ऐसी सूजन जो काफी समय से हमारे सरीर में शली आ रही हो तो उसे हमें arthritis और heart disease होने का खत्रा बना रहता है तो garlic chronic information में भी मदद करता है गार्लिक के अंदर बहुत अच्छी मातरह में anti-oxidants पाई जाते हैं जो हमारे सरीर को free radicals होने वाले खत्रे से बचाने में मदद करते हैं anti-oxidants हमारे सरीर को chronic ममारिये से बचाने में मदद करता है और बढ़ते हमें के साथ साथ जो sign दिखने रखते हैं हमारे चेहरे पर वो कम हो जाते हैं जोस्तो anti-oxidants और free radicals के उपर मैंने एक separate video बनाया है तो आप चाहें तो हमारे playlist में जाकर देख सकते हैं garlic हमारे जो liver का functionalist को improve करता है जिस वज़े से liver हमारा detoxification की process होती है उसको अच्छे से कर पाता है दोस्तो सरीय से toxin को बाहर निकालने के प्रकविया को detoxification करते हैं detoxification क्या होता है इस पर मैंने separate video बनाया है तो आप चाहें को हमारे फी लिस्ट में जाकर उसको भी देख सकते हैं हमारे लास्ट benefit है garlic को लेने का वो यह है कि हमारे digestion को अच्छा रखता है दोस्तो ऐसे bacteria जो हमारी आतों में रहते हैं और हमारे भूजन को पचाने में हमारी मदद करते हैं तो garlic के सेवन से इन bacteria की growth अच्छी हो जाती है तो दोस्तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को नाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें